Welcome my welcome back my dear friends. आज हम समझेंगे ग्राम सभा से संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनकी जानकारी जानेंगे। इस चैप्टर के थ्रू हम जानने की कोशिश कर रहे हैं। आप लोगों को थोड़ा दिखेगा नहीं, इसलिए मैं इसको जूम करने जा रहा हूँ। स्वतंत्रता के पश्चात संविधान के राज्य में नीति निर्देशक तत्व अनुच्छेद 40 में यह कहा गया कि राज्य पंचायत के निर्माण के लिए एक कदम उठाएगा और उन्हें इतनी शक्ति और अधिकार प्रदान करेगा जिससे कि वे स्वशासन की इकाई के रूप में विकसित हो सकें। वास्तव में पंचायती राज व्यवस्था का मुख्य उद्देश्य सत्ता का विकेंद्रीकरण करना है और देश के विकास में ग्रामीण भागीदारी को सुनिश्चित करना है। यह एक प्रकार से तृणमूल शासन कहा जाता है। सन उन्नीस सौ बानवे में ग्रामीण विकास के लिए सामुदायिक विकास कार्यक्रम या कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम लागू किया गया और जिसके अध्ययन के लिए उन्नीस सौ सत्तानवे बलवंत राय मेहता के नेतृत्व में एक समिति बनाई गई। इस समिति द्वारा निम्न कमियों को की ओर सरकार का ध्यान आकृष्ट कराया गया। उनमें जो कमी है, पहली कमी है जनता का सहयोग नहीं मिला, दूसरा सरकारी मशीनरी की उदासीनता और तीसरा स्थानीय नेता ही गाँव की दिन प्रतिदिन की समस्या को समझ सकते हैं। मेहता समिति ने त्रिस्तरीय विकेंद्रीकरण यानी सत्ता का बंटवारे की बात की लागू करने के लिए देश भर में पंचायती राज व्यवस्था के तुरंत शुरू होने पर जोर दिया और इन्होंने कुछ मुख्य निर्देश दिए, जैसे पंचायती राज त्रिस्तरीय ढांचा होगा जिसमें जिला परिषद, पंचायत समिति और ग्राम पंचायत। स्थानीय लोगों को काम करने की स्वतंत्रता व उत्तरदायित्व, यह शासकीय ढांचा का भाग होगा और गाँव के विकास द्वारा निर्वाचित। साधन जुटाने व जनसहयोग गठन गठित करने का अधिकार। इस सिफारिश के आधार पर सर्वप्रथम राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई। राजस्थान के नागौर जिले में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने पंचायत राज व्यवस्था का उद्घाटन किया। उन्नीस सौ उनसठ में आंध्र प्रदेश में भी पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई। जनता पार्टी के शासन में आने के पश्चात यानी उन्नीस सौ सतहत्तर में अशोक मेहता के नेतृत्व में एक समिति बनाई गई, जिससे पंचायती राज संस्थाओं के कार्य प्रणाली का अध्ययन करते हुए उसमें उचित परिवर्तन संबंध में सुझाव देने को कहा गया था। मेहता समिति द्वारा निम्न सिफारिशें प्रस्तुत की गईं। पहली सिफारिश थी कि जिला परिषद को मजबूत बनाया जाए तथा ग्राम पंचायत के स्थान पर मंडल पंचायत की स्थापना की जाए और इस प्रकार उन्होंने दो स्तरीय पंचायत राज व्यवस्था की सिफारिश की, जिला पंचायत और मंडल पंचायत, जिला पंचायत और दूसरी मंडल पंचायत।
जिले को विकेंद्रीकरण की धुरी माना जाए और वहीं नीचे के स्तर का मार्गदर्शन करे। राजनीतिक दल खुले तौर पर अपने चुनाव चिन्हों सहित इन संस्थानों के निर्वाचन में भाग लें। चौथा, न्याय पंचायत को विकास पंचायत से अलग रखा जाए। सन उन्नीस सौ तिरासी के बाद पंचायती राज व्यवस्था के संबंध में अत्यंत महत्वपूर्ण कदम उठाए गए और इसलिए इस का, काल को पंचायती राज संस्थाओं का पुनर्उदय काल कहते हैं, यानी उन्नीस सौ तिरासी के समय को। Paul H F L B Panchayati Raj संस्थाओं को लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण ना कहकर विकेंद्रित लोकतंत्र कहते हैं। कौन कहते हैं? Paul H F लबी। उन्नीस सौ पचासी में डॉक्टर जे वी के राव के नेतृत्व में एक समिति जिन्होंने जिले को आधार बनाने एवं नियमित चुनाव कराने की सिफारिश की। सन उन्नीस सौ सतासी में पंचायती राज संस्थाओं की समीक्षा व सुधार हेतु डॉक्टर लक्ष्मी मल्ल सिंघवी की अध्यक्षता में एक समिति बनाई गई। इस समिति में पंचायतों को आत्मनिर्भर बनाने तथा इसे संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश की, यानी संविधान में इसको दर्जा देने की बात की, संवैधानिक दर्जा देने की बात की। सन उन्नीस सौ नवासी में यानी 1989 में राजीव गांधी सरकार द्वारा पंचायतों में संशोधन से संबंधित चौंसठवां संविधान संशोधन प्रस्तुत किया गया, जो पारित ना हो सका। उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा संविधान के अनुच्छेद तीन दो सौ तैंतालीस में इसका प्रावधान किया गया और संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। इसमें पंचायत को कुल उनतीस कार्य सौंपे गए और इस प्रकार नगरीय प्रशासन के लिए उन्नीस सौ बानवे में चौह में ही चौहत्तरवीं चौहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ तथा संविधान में बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। ध्यातव्य है कि सर्वप्रथम मद्रास नगर निगम की स्थापना सोलह सौ सतासी में तथा बम्बई एवं कलकत्ता नगर निगम की स्थापना 1726 में हुई थी। लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में 1880 में वित्तीय विकेंद्रीकरण की बात की गई, लेकिन लॉर्ड रिपन द्वारा स्थानीय स्वशासन का महाधिकार पत्र यानी मैग्ना कार्टा जारी किया गया और इसलिए स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन को कहा जाता है या माना जाता है। नगर से संबंधित संशोधन के कुल 18 कार्य सौंपे गए, जिस तरीके से ग्राम के स्तर पर उनतीस विषय सौंपे गए, उनतीस कार्य सौंपे गए हैं, वैसे ही नगर से संबंधित संशोधन में कुल 18 कार्य सौंपे गए, जिस पर अधिकार स्थानीय स्वशासन का होगा और नगर पालिकाओं के तीन स्वरूप निर्धारित किए गए। पहला है नगर निगम। नगर निगम बृहत नगरों के लिए है, यानी बड़े नगरों के लिए है, बड़े सिटीज़ के लिए है। नगर परिषद छोटे नगरों के लिए है और नगर पंचायत यह विशेषकर कस्बों के लिए है, अर्थात वह क्षेत्र जहाँ गांव व नगर दोनों की विशेषता पाई जाती है। नगर पालिकाओं के कार्यकाल पाँच वर्षों के लिए होता है तथा भंग होने की स्थिति में छह माह की अवधि में चुनाव करवाना अनिवार्य होता है और ऐसे ही विलेज में भी होता है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा पंचायत से संबंधित संविधान के अनुच्छेद 243 में कई उप अनुच्छेद जोड़े गए, जिनमें कुछ प्रमुख हैं। पहला 243 का इस अनुच्छेद में ग्राम सभा का उल्लेख किया गया है कि ग्राम सभा की जाए। अनुच्छेद 243 खा में इसमें त्रिस्तरीय पंचायती राज का उल्लेख है कि जो पंचायत के हैं वो तीन स्तर की बात की गई है। तो पहला स्तर है ग्राम स्तर, जिसे ग्राम पंचायत पे होता है, मध्यवर्ती स्तर पंचायती समिति और जिला स्तर जिसे जिला परिषद कहते हैं। अनुच्छेद 243 गा इसमें पंचायतों की संरचना का उल्लेख है। अनुच्छेद 243 घा इसमें जनसंख्या के अनुपात में अनुसूचित जाति व जनजातियों को आरक्षण दिया गया तथा एक बटे तीन या एक तिहाई स्थान महिलाओं के लिए आरक्षित किया गया, इसे अब पचास प्रतिशत कर दिया गया है। जब ये हुआ था उस टाइम, यानी बानवे संविधान संशोधन हुआ था उस टाइम वन तैंतीस प्रतिशत था और अब ये पचास प्रतिशत कर दिया। और ये भी डिपेंड था कि राज्य सरकार चाहे तो उसे बढ़ा सकती हैं। जिस तरीके से अभी हम सभी जानते हैं कि बंधन अधिनियम जो आया है, एक सौ छहवां संविधान संशोधन हुआ उसके तहत, तो हालाँकि वैसे ही है, अनुच्छेद 243 या इसमें पंचायतों की अवधि आदि का वर्णन किया गया है। अनुच्छेद 243 चार इसमें ग्राम पंचायत के सदस्यों के नियतता से संबंधित उपबंध किया गया और अनुच्छेद 243 छह इसमें पंचायत की शक्तियाँ, प्राधिकार और उत्तरदायित्व का प्रावधान किया गया। अनुच्छेद 243 झा इसमें राज्य वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है। अनुच्छेद 243 टा इसमें पंचायतों के निर्वाचन के राज्य निर्वाचन आयोग की नियुक्ति का प्रावधान किया गया है। राज्य निर्वाचन आयोग को केवल उसी रीति और उसी आधार पर हटाया जा सकता है जैसे उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जा सकता है। तो जो राज्य निर्वाचन आयोग है उसको वैसे ही हटाया जा सकता है जैसे उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जा सकता है। ग्राम विकास क्या है, Rural Development, इसको समझते हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात गांधी जी की संकल्पना को साकार करने के लिए ग्रामीण पुनर्निर्माण, जिसका मुख्य उद्देश्य नवीन ग्रामीण संस्कृति की स्थापना था, को सरकार साकार करने के लिए 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे से एक महत्वाकांक्षी योजना सामुदायिक विकास कार्यक्रम यानी कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम लागू किया गया। इस विकास योजना का प्रथम बीजारोपण 1948 में संयुक्त राज्य अमेरिका की सहायता से परीक्षण के तौर पर उत्तर प्रदेश के इटावा और गोरखपुर जिले में आरंभ किया गया। बाद में पंजाब के नीलोखेरी में इसी प्रकार की एक योजना लाई गई। यह सभी परीक्षण सफल रहे, जिसके पश्चात 5 जनवरी उन्नीस सौ बावन को भारत और अमेरिका के बीच समझौता हुआ और 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को देश पच, देश में पचपन सामुदायिक विकास खंडों में से इसे लागू किया गया। सामुदायिक विकास कार्यक्रम का केंद्रीय उद्देश्य गाँव गाँव के जीवन के संपूर्ण स्तर को वहाँ के निवासियों के सामूहिक श्रम से उन्नत करना है और इस कार्यक्रम के आठ उद्देश्य निर्धारित किए गए। अब वो आठ उद्देश्य कौन से हैं, समझते हैं। पहला उद्देश्य, जनता के मानसिक दृष्टिकोण में परिवर्तन लाना, इसमें मुख्य रूप से कृषि क्षेत्र जुड़ा हुआ था। दूसरा, यातायात के साधन, शिक्षा का प्रसार, स्वास्थ्य एवं सफ़ाई, प्रशिक्षण, रोज़गार का विस्तार, मकान की, मकानों की व्यवस्था, सामाजिक कल्याण, ये आठ थे। इस योजना के प्रति लोगों के उत्साह को देखते हुए तथा इसकी बढ़ती मांग को ध्यान में रखते हुए 1955 में राष्ट्रीय प्रसार सेवा और कृषि प्रसार सेवा की शुरुआत हुई। कब हुई? 1955 में। ये वनडे एग्जाम में इस तरीके से डेट पूछी जा सकती है। ध्यान देने वाली बात यह है कि इस कार्यक्रम से गाँव पर पड़ने वाले प्रभाव का मूल्यांकन करते हुए डॉक्टर एस सी दुबे ने इंडियाज चैलेंजिंग विलेज उन्नीस नामक पुस्तक की रचना की। ये सोशलिस्ट थे, समाजशास्त्री थे। इस कार्यक्रम के मूल्यांकन के लिए डॉक्टर बलवंत राय मेहता के नेतृत्व में एक अध्ययन दल केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया, जिसमें उन्नीस सौ सत्तावन नाइनटीन फिफ्टी सेवन में अपनी रिपोर्ट केंद्र सरकार को सौंपी, जिसमें पंचायती राज या लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण, या मैं कहूँ लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण मतलब ये जो डेमोक्रेसी है, या मैं कहूँ ये डेमोक्रेटिक है, डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन की बात कही गई है। मेहता समिति की सिफारिश पर सर्वप्रथम 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत हुई और उन्नीस सौ उनसठ में ही आंध्र प्रदेश में भी इस व्यवस्था को शुरू हुई। उन्नीस सौ सतहत्तर में जनता पार्टी की सत्ता में आने के बाद अशोक मेहता के नेतृत्व में पुनः एक समिति का गठन किया गया, जिन्होंने दो स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की सिफारिश की। उन्नीस सौ पचासी में जीवी के राय के नेतृत्व में पुनः एक समिति का गठन किया गया, जिसने जिलों को आधार बनाने और नियमित चुनाव कराने की सिफारिश की। उन्नीस सौ सतासी में डॉक्टर लक्ष्मी मल्ल सिंघवी के नेतृत्व में एक समिति बनाई गई, जिसने पंचायतों को खत्म, आत्मनिर्भर बनाने और उन्हें संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश की। उन्नीस सौ नवासी में उनहत्तरवें यानी सिक्सटी नाइन वे संविधान संशोधन द्वारा एक असफल प्रयास किया गया। पुनः उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा संविधान पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ तथा 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को यह लागू हो गया और इसी दिन हम पंचायती राज दिवस मनाते हैं। इस संशोधन द्वारा एक नई अनुसूचित अनुसूची संविधान में जोड़ी गई, जो कि ग्यारहवीं अनुसूची जिसे कहा जाता है। इसमें महिला और अनुसूचित जाति जनजातियों के लिए विशेष प्रावधान किया गया है, यानी थर्टी थ्री प्रतिशत आरक्षण की बात कही गई थी। गाँव के विकास के लिए समय समय पर अन्य योजनाएँ भी चली, उनको समझते हैं।
चलाई गई। जैसे 1980 में आपको दिख नहीं रहा होगा तो आप सुन सकते हैं। 1980 में गाँव के समग्र विकास के लिए समन्वित विकास कार्यक्रम यानी integrated rural development programmes IRDP लागू किया गया। ग्रामीण क्षेत्रों में आवास की समस्याओं को दूर करने के लिए इंदिरा इंदिरा आवास योजना मई उन्नीस सौ पचासी में लागू की गई। गाँव की साफ़ सफ़ाई के लिए ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम उन्नीस सौ छियासी में लागू किया गया। गाँव के विकास के लिए राष्ट्रीय सार्वजनिक सहायता कार्यक्रम 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में लागू किया गया। इसमें तीन योजनाएँ सम्मिलित थीं। पहली, राष्ट्रीय वृद्धा पेंशन योजना, दूसरी राष्ट्रीय परिवार लाभ योजना, तीसरी राष्ट्रीय मातृत्व लाभ योजना। भारतीय गाँवों के विकास के लिए एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे से स्वर्ण जयंती ग्राम स्वराज योजना S J R S Y लागू की गई और इसके अंतर्गत I R D P TRYSEM Dwarka Sitra Ganga Kalyan Yojana और 10 लाख युवा 10 लाख कुआ योजना सम्मिलित हैं। इस योजना के द्वारा गाँव में स्वयं सहायता समूह गठित करने का प्रावधान किया गया, यानी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, जो महिलाओं का 10 महिलाओं का ग्रुप होता है। जवाहर, जो अभी भी चल रहे हैं, जवाहर ग्राम समृद्धि योजना 1 अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे में लागू की गई थी। गाँव में गरीब लोगों के खाद्यान्न उपलब्ध कराने के लिए अन्नपूर्णा योजना का शुभारंभ 1 अप्रैल 2000 को किया गया था और उस टाइम अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री थे। 2000 से 2001 में गाँव के समग्र विकास के लिए प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना लागू की गई, जिसमें छह क्षेत्र सम्मिलित थे। वो छह क्षेत्र हैं, पहला प्राथमिक स्वास्थ्य, ग्रामीण सड़कें, प्राथमिक शिक्षा, ग्रामीण आवास, ग्रामीण पेयजल, ग्रामीण पोषण। चलो गाँव की ओर नीति पर अमल करते हुए केंद्र सरकार ने वर्ष 2005 से 6 में इस टाइम प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह, डॉक्टर मनमोहन सिंह थे, भारत निर्माण योजना लागू की और जिसमें निम्न को वरीयता दी गई: सिंचाई, सड़क, आवास, जलपूर्ति, विद्युतीकरण। गाँव में पलायन को रोकने के लिए विशेषकर असंगठित क्षेत्र के लिए, क्षेत्र के मजदूरों के लिए नरेगा, जिसका नाम फिर मनरेगा 2009 में बदल दिया गया है। पहले मनरेगा था, फिर इसको नरेगा कर दिया 2009 में। नामक योजना 2 फरवरी 2006 को आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले से लागू की गई थी और जिसमें परिवार के एक सदस्य को 100 दिन के रोजगार की गारंटी दी गई, यानी एक वर्ष में 100 दिन। लेकिन आप बढ़ गए हैं, आप 150 हो गया है। ऐसा कहीं कहीं है, कहीं नहीं है, लेकिन 100 पूरे देश में है। उपरोक्त के अलावा सूखा सम्मिलित क्षेत्र कार्यक्रम 1973, मरुभूमि विकास कार्यक्रम 1970 से 80, एकीकृत बंजर भूमि विकास कार्यक्रम उन्नीस सौ नवासी से 90 लागू की गई। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान की स्थापना हैदराबाद में 1965 में की गई थी। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान के इन सरकारी कार्यक्रमों के अलावा ग्रामीण पुनर्निर्माण के लिए भारतीय राजनेताओं और विद्वानों द्वारा व्यक्तिगत स्तर पर भी कार्यक्रम व आंदोलन चलाए जाते रहे हैं, जैसे सर्वोदय, भूदान, ग्राम दान, अंत्योदय आदि। सर्वोदय क्या है? सर्वोदय शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख महात्मा गांधी, जो कि हमारे राष्ट्रपिता हैं, द्वारा किया गया था। इन्होंने रस्किन की पुस्तक अनटू this, Ruskin की पुस्तक अनटू this last के गुजराती अनुवाद सर्वोदय के रूप में किया था। सर्वोदय का अर्थ सभी का समान रूप से उदय, उन्नति और उत्कर्ष है। विनोबा भावे लिखते हैं कि सर्वोदय थोड़े से व्यक्तियों का उत्थान नहीं चाहता, बहुत का भी नहीं। यह अधिकतम व्यक्तियों के अधिकतम सुख से संतुष्टि नहीं है। यह तो एक और सबसे ऊँचे और नीचे लोगों के शक्तिशाली और निर्बलों के बुद्धिमानों और मूर्खों के कल्याण से संतुष्ट हो सकते हैं। शंकर रायदेव का कहना है कि सर्वोदय का सीधा और सरल अर्थ है सबका उदय। गांधी जी रचनात्मक कार्यक्रम को सर्वोदय का प्रण मानते हैं। भूदान आंदोलन क्या है? इस आंदोलन से आचार्य विनोबा भावे जुड़े थे। सन उन्नीस सौ इक्यानवे में जब विनोबा जी का आंध्र प्रदेश के तेलंगाना क्षेत्र के नालगोंडा जिले के पोचमपल्ली गांव की यात्रा पर थे, तभी वहां के भूमिहीन हरिजनों ने अपनी व्यथा सुनाई और उन हरिजनों का कहना था कि अगर हमें 80 एकड़ ज़मीन मिल जाए तो हम सभी भी सभी भी कुछ भूमि के मालिक हो जाएंगे और अपना विकास स्वयं करेंगे। और उन्होंने उसको लव कर दिया और दे भी दिया। 18 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को पोचमपल्ली के जमींदारों के सामने विनोबा जी ने भूदान का प्रस्ताव रखा और जिससे प्रभावित होकर एक जमींदार रामचंद्र रेड्डी ने 100 एकड़ ज़मीन दान कर दी। वहीं से भूदान आंदोलन की शुरुआत हुई और विनोबा जी को सर्वाधिक भूमि बिहार से दान में प्राप्त हुई। तो कहाँ से हुई, ये क्वेश्चन आ सकता है, तो बिहार से हुई है। और बिहार के गया जिले में इन्होंने भूदान आंदोलन स्थापित किया, जो पहले हैदराबाद में था। विनोबा जी और उनके अनुयायी ने गया जिले को बारदोली बनाने का निर्णय लिया, जहां पहले ही सरदार पटेल द्वारा सत्याग्रह किया जा चुका है। और बारदोली सत्याग्रह की अगर हम बात सत्याग्रह की बात करें तो ये 1928 में सरदार वल्लभ भाई पटेल इसके मेन लीडर थे। विनोबा जी ने लिखा कि भूदान का कार्य वर्तमान समाज व्यवस्था को परिवर्तित करना है और भूदान केवल एक आंदोलन नहीं है, अपितु बहुउद्देशीय क्रांति है। जयप्रकाश नारायण जो कि लोकनारायण है, जन जन लोक नारायण कहा जाता है इन्हें। जयप्रकाश नारायण भूदान आंदोलन केवल इनके अनुसार भूदान आंदोलन केवल भूमि संग्रह और भूमि वितरण मात्र नहीं है, यह तो विशाल सामाजिक, राजनीतिक तथा आर्थिक दिशा में प्रथम कदम है। ग्रामदान क्या है, इसको समझते हैं। भूदान का विकसित रूप ग्रामदान है और इसके अंतर्गत बड़े पैमाने पर ग्रामवासी जमीन पर अपने व्यक्तिगत स्वार्थ का त्याग करते हैं। ग्रामदान कार्यक्रम से भी विनोबा भावे जुड़े रहे हैं, भूदान से भी जुड़े, ग्रामदान से भी विनोबा भावे। पहला ग्रामदान उन्नीस सौ बानवे उत्तर प्रदेश के मैन ग्रोथ मंगालोट गांव में हुआ, लेकिन उड़ीसा में ग्रामदान कार्यक्रम अधिक सफल रहा। जयप्रकाश नारायण ऐसे गांव को सामुदायिक गांव कहते हैं। ग्रामों का ग्रामदानों का अध्ययन उत्तर प्रदेश में रघुराज गुप्त ने, उड़ीसा में मनमोहन चौधरी ने, जबकि राजस्थान में ऐसे गांवों का अध्ययन टी के ओमन द्वारा किया गया। ये सारे समाजशास्त्री रहे। संपत्ति दान तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे पटना में सम्मिलित दान आंदोलन का श्री गणेश आचार्य विनोबा जी द्वारा संपत्ति दान की बात कर रहे हैं। आचार्य विनोबा जी विनोबा जी द्वारा किया गया। विनोबा जी ने इसके अलावा ग्राम श्रमदान, बुद्धिमान बुद्धिमान प्रेमदान जैसे कार्यक्रमों को भी संचालित किया। लेकिन जीवन दान का सर्वप्रथम प्रयास उन्नीस सौ चौवन में जयप्रकाश नारायण द्वारा, तत्पश्चात विनोबा जी और उनके अनुयायियों ने भी जीवन दान को अपनाया। तो जीवन दान का सबसे पहले प्रयोग जो किया गया है वो जयप्रकाश द्वारा, फिर विनोबा जी ने। अंत्योदय का अर्थ क्या है? हमें लगता है ये वीडियो लंबी हो जाएगी, इसलिए हम दूसरी वीडियो में भी कवर करेंगे, इसका ये पार्ट आएगा। अभी फ़िलहाल देखते हैं थोड़ा और हम। अंत्योदय का मतलब क्या होता है? अंत्योदय का शाब्दिक अर्थ है आखिरी आदमी पर पहली नज़र। दो अक्टूबर 1977 को राजस्थान सरकार ने ग्रामीण निर्धनता को दूर करने के लिए अंत्योदय योजना प्रारंभ की। इसके अंतर्गत राज्य के लगभग तैंतीस हजार गांवों में से प्रत्येक गांव के लोगों द्वारा चुने गए गांव के सबसे गरीब पांच परिवारों को हर समय सहायता देकर सम्मिलित जीवन जीने योग्य बनाने का प्रयास किया गया। अंत्योदय शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जयप्रकाश नारायण ने उन्नीस सौ सत्तर में राजघाट पर संसद सदस्यों के शपथ दिलाने के दौरान किया था। ग्रामीण गरीबों को दूर गरीबी को दूर करने के लिए भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ सत्तर में काम के बदले अनाज कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी।
इस प्रकार विभिन्न कार्यक्रमों के द्वारा ग्रामीण पुनर्निर्माण का प्रयास किया जाता रहा। ग्रामीण भूमि व्यवस्था एवं भूमि सुधार, rural land systems and land reforms. परंपरागत भारतीय गाँव में था, व्यक्ति भूमि का जोतता व बोता था, वह उसी की मानी जाती थी। केवल राजाओं द्वारा भूमि के उपज के कुल हिस्से का एक बटे तीन या एक बटे छः कर के रूप में लिया जाता था। यानी अगर आपने आ, किसी भी पार्ट का तीन भाग करते हैं और उस तीन भाग में से एक दे कर के रूप में दे दिया जाता था, या किसी एक चीज़ के छः भाग किए जाते हैं, छः भाग का एक भाग कर के रूप में, ये वन बाई थ्री और वन बाई सिक्स का मतलब। लेकिन अंग्रेजों के आगमन के साथ ही भूमि व्यवस्था में पर्याप्त परिवर्तन आया। सर्वप्रथम उन्नीस सौ सत्रह सौ बानवे में थॉमस मुनरो ने मद्रास में रेतबाड़ी व्यवस्था चालू की, लागू की। तो थॉमस मुनरो ने उन्नीस सौ सत्रह सौ बहत्तर में रेतबाड़ी व्यवस्था लागू की, जो धीरे धीरे बम्बई बम्बई बरार, मध्य प्रदेश और असम और कुर्ग क्षेत्र में प्रचलित हो गई। इस व्यवस्था को प्रमुख विशेषताएँ निम्नलिखित थीं। पहला, किसान भूस्वामी रहता था, उसका भूमि पर स्वामित्व रहता था, वह भूमि को हस्तांतरित व बेच सकता था अथवा किसी को खेती के लिए दे सकता था। भूस्वामी का सरदार से सीधा संबंध था, कोई मध्यस्थ नहीं था। भूस्वामी जब तक सरकार को लगान देता रहता था, वह भूमि का स्वामी बना रहता था। बंदोबस्त 20 या 30 वर्ष के लिए किया जाता था। सरकार भूमि कर, भूमि का उर्वरा शक्ति के अनुसार निश्चित करती थी। सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने जमींदारों के द्वारा लगान वसूल करने के स्थायी बंदोबस्त की प्रथा प्रथा स्थापित की। स्थायी की बात करें तो सत्रह सौ तिरानवे में किसने? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, जिसे जमींदारी व्यवस्था कहते हैं। इस व्यवस्था को मुख्य विशेषता थी, पहली विशेषता, जमींदार भूमि का स्वामी होता था, जैसे उसमें होता था। वह किसी को भी कृषि के लिए भूमि दे सकता था और चाहे उसे बेदखल भी कर सकता था। जमींदार सरकार को स्थायी बंदोबस्त के अनुसार भूमि कर देता था। तीसरा, जमींदार किसानों से कुछ भी कर वसूल कर सकता था। तीस, चौथा, प्राय जमींदार स्वयं खेती नहीं करते थे, ये करवाते थे। जमींदार सरकार और कृषक के बीच मध्यस्थ बने बैठे थे, या यूँ कहें कि ये एक तरीके से दलाल के रूप में काम करते थे। सर्वप्रथम आगरा व अवध क्षेत्र में 1833 में भूमि से संबंधित एक नई व्यवस्था लागू की गई, जिसे महालवाड़ी कहा जाता है। तो महालवाड़ी की शुरुआत 1833 में हुई। महालवाड़ी व्यवस्था बाद में बाद में देखा गया कि बाद में पंचायत पंजाब, मध्य प्रदेश में भी यह व्यवस्था प्रचलित हो गई। महाल का अर्थ होता है गाँव, और इस व्यवस्था में भूमि का स्वामित्व संयुक्त रूप से गाँव का रहता था। तीसरी बात यह है कि माल गुजारी लंबदार, जिसे हम लंबदार कहते हैं, यानी अमी, वसूल करता था और सरकार के कोष में जमा करता था। तीसरा, गाँव के बंजर भूमि, वृक्ष, कुएँ आदि गाँव की संयुक्त संपत्ति मानी जाती थी। यदि कोई कृषक अपनी भूमि छोड़ देता तो वह गाँव की संयुक्त संपत्ति हो जाती थी। पहले के प्रमाण के आधार पर ही आगे भी बंटवारा किया जाता था। उपयुक्त व्यवस्था के विरुद्ध भारतीय किसानों ने ज़बरदस्त विरोध किया, विरोध था, जिसकी प्रकटीकरण उनके द्वारा समय समय पर आंदोलन के रूप में देखा गया। पहला चंपारण आंदोलन 1917 में हुआ था और जिसका नेतृत्व कर रहे थे महात्मा गांधी जी, और ये बिहार में है। खेड़ा आंदोलन इस, इसका भी नेतृत्व महात्मा गांधी जी ने किया, ये भी 1918 में हुआ, ये 1918 में हुआ। मदारी पाशा के नेतृत्व में इसका आंदोलन 1921-22 में, एक आंदोलन की बात करें तो ये 1921 और 22 में हुआ, जिसको मदारी पाशा ने इसका नेतृत्व किया। बरदोली आंदोलन 1928 में, ये सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में हुआ। स्वतंत्रता के बाद अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने नवंबर उन्नीस में पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक आर्थिक कार्यक्रम समिति का गठन किया, जिन्होंने भूमि सुधार की बात कही और जमींदारी उन्मूलन को महत्वपूर्ण बताया। 1950 में केंद्रीय जमींदारी उन्मूलन अधिनियम पारित हुआ। तत्पश्चात सभी राज्यों ने अपने यहाँ भूमि सुधार और जमींदार उन्मूलन संबंध अधिनियम पारित किया। उन्नीस सौ इक्यानवे उत्तर प्रदेश राज्य ने अपने यहाँ जमींदार उन्मूलन अधिनियम बनाया उन्नीस सौ इक्यानवे में। इस अधिनियम में यह व्यवस्था लागू की गई कि जो किसान अन्य पीढ़ियों से एक, अनेक पीढ़ियों से एक ज़मीन पर कृषि करते आ रहे हैं, वे एक वर्ष के लगान का दस गुना रुपए सरकार के पास जमा करके उस भूमि पर स्थायी स्वामित्व प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे किसानों को भूमि धर कहा गया कहा गया, जो दस गुना रुपए दे देते हैं लगान का। इस अधिनियम में यह भी प्रावधान किया गया कि यदि कोई किसान जमींदारी उन्मूलन के पाँच वर्ष पहले से किसी भूमि पर खेती कर रहा है तो एक वर्ष के लगान का पंद्रह गुना रुपए जमा करके उसे भी भूमिधर बनने की सुविधा प्रदान की गई। ध्यातव्य कि उत्तर प्रदेश जमींदारी उन्मूलन व भूमि सुधार अधिनियम एक जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन से लागू हुआ और इस अधिनियम दोबारा भूमि सुधार, मध्यस्थता का उन्मूलन, भूमि सुधार निर्धारण, चकबंदी की व्यवस्था आदि का प्रावधान किया गया और इसके आधार पर किसानों की चार श्रेणियाँ विभाजित की गई। पहला सीमांत। सीमांत होता था जिसके पास ज़ीरो से एक हेक्टेयर उस समय के अनुसार सबसे ज़्यादा उनसठ दशमलव दो यानी फिफ्टी नाइन पॉइंट टू। दूसरा लघु किसान होता था एक से चार हेक्टेयर यानी थर्टी टू पॉइंट सेवन प्रतिशत। मध्यम किसान चार से दस हेक्टेयर सेवन पॉइंट टू परसेंट थे उस टाइम। बड़े किसान दस हेक्टेयर से ऊपर जो वन पॉइंट नाइन प्रतिशत थे। अब हम दूसरी वीडियो में भारत में किसान आंदोलन से संबंधित ज़िक्र करेंगे। तब तक के लिए have a nice day, bye bye.